बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम जी। आज जिस चीज़ को हम स्टार्ट करने वाले हैं दैट इज़ Machine Learning. आप लोगों ने काफ़ी दफ़ा सुना होगा machine learning, machine learning, deep learning, artificial intelligence, AI ने ये कर दिया, AI ने वो कर दिया। तो AI का जो बेसिक यूनिट है डेटा के आगे वो है Machine Learning. और Machine Learning क्या होती है आज हम उसको सीखेंगे, इसकी कितनी टाइप्स होती हैं वो भी सीखेंगे। प्लस हम ये भी देखेंगे कि Machine Learning को python के अंदर आप किस तरीके से ट्रेन कर सकते हैं और डिफरेंट किस्म के मॉडल्स अपने वाले कैसे बना के उन्हें यूटिलाइज भी कर सकते हैं। And later on in this series we will also learn how to deploy those models inside machine learning apps. और ये सारे के सारा प्रोसीजर इंशाल्लाह हम Machine Learning के अंदर करने वाले हैं। जो आज का हमारा लेक्चर है Machine Learning से रिलेटेड जो हम चीज़ों पे बात करेंगे उनसे स्टार्ट करते हैं। Machine Learning एक ऐसा टॉपिक है जो काफ़ी दफ़ा लोग जो है इसको एक्सप्लेन करते वक्त इतनी दूर निकल जाते हैं कि वो सीधा सीधा AI कहने लग जाते हैं इसको। Of course this is AI, लेकिन एक बात बड़ी इंपॉर्टेंट है कि Machine Learning हर किसी की ज़ुबान पर क्यों चढ़ी हुई है, हर किसी ज़ुबान पर Machine Learning ही क्यों है, क्यों they are talking about machine learning all the times, और AI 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 क्यों हो रही है, और क्या AI ही Machine Learning है? ये सारे आपके क्वेश्चंस होंगे, ठीक है। लेकिन अब जिस चीज़ से मैं आपको स्टार्ट करवाने वाला हूँ वो सिंपल इसकी डेफिनेशन है कि Machine Learning होती है क्या, ठीक है। जैसा कि नाम आपको बताता है Machine Learning क्या है, this allows machine to learn. और मशीन कंप्यूटर है बेसिकली। अगर आप सोचें कि मशीन क्या है, ये कंप्यूटर है। हम कंप्यूटर को लर्न करना सिखाते हैं, ठीक है। इसका मतलब ये नहीं है कि जिस कंप्यूटर को आपने लर्न करना सिखाया आप उसे बेचे ही ना कि इसको तो मैंने सिखा दिया, अब अगर मैं इसको बेचूंगा तो मेरा मॉडल गया, मेरी लर्निंग ही, ऐसा नहीं होता। ये कंप्यूटर के अंदर जो मौजूदा सॉफ्टवेयर्स या आप कह सकते हैं मॉडल्स होते हैं ना, आप उन्हें ट्रेन करके सेव कर सकते हैं। एंड एट द एंड अगर आप Machine Learning मॉडल्स की बात करें जो आज हम इंशाल्लाह देखने वाले हैं, वो बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं to do machine learning task. तो इसका मतलब है जब हम मशीन्स को अलाउ करते हैं सीखना और उनसे डिसीजंस लेते हैं मशीन्स के उस सीखे हुए के थ्रू, इसको हम बोलते हैं machine learning. Simply machine learning allows machines to learn and make decision smartly. यहाँ तक क्लियर होगी ना बात। अब देखते हैं कि Machine Learning में हम क्या क्या कर सकते हैं। In machine learning machines can learn from the data provided और देयर ओन एक्सपीरियंस, ठीक है। या तो हम डेटा प्रोवाइड करते हैं या वो अपने एक्सपीरियंस से। अपना एक्सपीरियंस क्या होता है, डेटा कोई नहीं है, आप उससे काम लेना स्टार्ट करें, वो बहुत गलत काम करेगा पहले पहले, लेकिन आहिस्ता आहिस्ता जब आप कहेंगे ना कि ठीक नहीं किया दोबारा करो, ठीक नहीं किया दोबारा करो, ठीक नहीं किया दोबारा करो, तो वो सीख जाएगी मशीन। इस तरीके से वो अपने एक्सपीरियंसेस के साथ भी सीखती है। It depends upon the type of machine learning कि आप कौन सी Machine Learning की टाइप करें। जैसे कि मैंने आपको एग्जांपल दी विद ऑन एक्सपीरियंस या their own experience, that is a kind of machine learning. जैसे रीइंफोर्समेंट कहा जाता है, अगर आप डेटा देते हैं उसे सुपरवाइज कहा जाता है, अगर डेटा नहीं है लेबल्ड का तो उसको अनसुपरवाइज कहा जाता है। तो ये कुछ टाइप्स होती हैं जो हम देखने भी वाले हैं। इनको अगर मैं तीन हिस्सों में डिवाइड करूँ Machine Learning के पार्ट्स को, आपके पास डेटा होता है, ठीक है, आप डेटा से जो Machine Learning है वो प्रेडिक्शन को लर्न करती है।
एंड then उसकी बेस पे डिसीजन लेके एट द एंड अननोन को प्रिडिक्ट करती है। ठीक है, इसकी एग्जांपल भी हम देखेंगे and then you will understand कि ये किस तरीके से काम करती है। लेकिन इसी के अंदर अगर मैं थोड़ा सा डिटेल में जाऊँ, अगर हमारे पास डेटा हो, क्योंकि डेटा हम कलेक्ट कर सकते हैं, डेटा दुनिया में भरा भरा पड़ा है, ट्रिलियन क्विंटिलियन डेटा मौजूद है, मतलब आप कह लें कि इतनी जीबीज़ का डेटा ये हमारे पास पड़ा हुआ है कि हम गिनने बैठ जाएं तो हमारी गिनती ख़त्म हो जाएगी, सिफरें ख़त्म हो जाएंगे, लेकिन डेटा इतना मौजूद है। कुछ डेटा हमने स्टोर कर लिया है, कुछ डेटा इंसानों के अंदर मौजूद है जो अभी रिट्रीव ही नहीं हुआ। फॉर एग्जाम्पल डीएनए का डेटा, जीनोम, ह्यूमन जीनोम जो है वो बहुत बड़ा आ, आप आप कह सकते हैं कि ज़ख़ीरा है डेटा का। और फिर ह्यूमन के न्यूरॉन्स, यहाँ तक तो बात गई नहीं है, लोगों को पता ही नहीं है कि न्यूरॉन्स कैसे सीखते हैं। सो अभी हमारे पास जो डेटा हम काउंट कर सकते हैं वो क्विंटिलियन बाइट्स का डेटा है, क्विंटिलियन, ठीक है, थाउजेंड्स ऑफ, मैं कहूँगा कि ट्रिलियंस ऑफ जीबीज अगर आप देखें तो इतना ज़्यादा डेटा मौजूद है, उससे किसी ने तो सेंस बनानी है ना। जो कंपनी सेंस बना रही है वो जितना डेटा है उतना ही कमा रही है ट्रिलियन डॉलर्स के अंदर, ठीक है। Google, Microsoft, open AI, Twitter पे एक्स, जो ट्विटर और एक्स है, इसके अलावा गवर्नमेंट्स, जो जिस गवर्नमेंट के पास सबसे ज़्यादा डेटा वो राज कर रही हैं। यूएस गवर्नमेंट क्यों कर रही है राज? क्योंकि उनकी कंपनीज के पास डेटा, ऑफ कोर्स आपको शायद या मुझे वो ना बताएं, लेकिन they can utilize the data, they can use the patterns, they can actually grab the market, ठीक है। सो इस वजह से जो बिग इंडस्ट्रीज़ हैं उनके पास डेटा मौजूद है, इसी वजह से वो दुनिया के अंदर छाए हुए हैं। सो इसी वजह से कहा जाता है डेटा इज़ न्यू ऑयल। अगर आप डेटा से डिसीजन मेकिंग करना स्टार्ट कर दें then actually you can earn similar to the oil making industry. जो ऑयल बनाते हैं ना, मैं खाने वाला नहीं, जो दूसरा हमारा पेट्रोल होता है, गैसोलीन होती है, वो कंट्रीज़ आपने देखा होगा जो अरब ममालिक हैं कितने अमीर हैं। तो डेटा इज़ न्यू ऑयल कि अगले दौर में अमीर वो होगा जिसके पास डेटा होगा और डेटा से वो ड्रिवन डिसीजन मेकिंग करेगा। Machine Learning क्या करती है? डेटा से पैटर्न्स को लर्न करती है, ठीक है, डेटा में पैटर्न्स को लर्न करती है और उन लर्नड पैटर्न्स की बेस पे फिर प्रिडिक्ट करती है। मिसाल के तौर पे कल हमारे पास यहाँ पे स्नो हुई जहाँ पे मैं रहता हूँ जर्मनी के अंदर, और अभी चल रहा है नवंबर, ठीक है, इतनी ज़्यादा स्नो नहीं हुई लेकिन हुई। अब ये स्नो पहले ही मेरी वेदर ऐप के अंदर आ रही थी कि अगले आठ घंटों के बाद स्नो होने वाली है। That was prediction. उनको कैसे पता? उनको पता लगा डेटा की डिफरेंट किस्म की डायमेंशन से कि विंड डायरेक्शन ये है और डिफरेंट किस्म का डेटा है, रेन हो रही है, टेम्परेचर कितना बिलो जीरो चला गया and how it will happen, all this things. उन्होंने प्रेडिक्ट कर दिया कि अगले आठ घंटों के बाद स्नो होने वाली है। And now they are saying again saying मेरी वेदर ऐप के अंदर कि आज रात दो बजे दोबारा से स्नो स्टार्ट होगी and it will go like for eight hours.
जस्ट इमेजिन ये प्रेडिक्शन कहाँ से आ रही है, ये डेटा की बेस पे आ रही है। हर साल में उन्होंने ये पैटर्न रिकग्नाइज किए, Machine Learning मॉडल्स ने ये पैटर्न रिकग्नाइज किए, and now these machine learning models are actually predicting कि क्या होने वाला है, और उसकी बेस पे आप डिसीजन लेते हैं। जैसे कि मैंने क्या डिसीजन लिया, मैंने घर के हीटर तेज़ कर दिए, ज़ाहिर बात है ठंड में बीमार थोड़ी ना होना है, बाहर जाना है तो जैकेट पहन के जानी है, जैकेट पहननी है तो अच्छे खासे शूज़ भी पहनने के बीच में पानी ना चला जाए। और मैं थे स्नो पई है, जॉगर बूट पा के चला जा तो you know what I mean कि पानी चला जाना है, अम, सॉक्स के अंदर। सो ये डिसीजंस हैं। अब ये हमें कैसे पता चले हैं इंसानों को? हमें आहिस्ता आहिस्ता पता है कि स्नो हो रही है बाहर तो ऐसे नहीं जाना, बाहर देखना है वेदर में ठंड ज़्यादा है, बारिश हो रही है तो छतरी लेके जानी। So these kind of decisions we can make from the data. और एज ए कंज्यूमर भी आप डिसीजन लेते हैं, एज एन इंडस्ट्री भी आप डिसीजन लेते हैं, as a government policy makings, uh, making जो होती हैं, uh, खासतौर पे पॉलिसी मेकर्स जो होते हैं वो भी इससे डिसीजन लेते हैं, and a lot of people also do that. So data, learning, prediction and decision, ये चार स्टेप है Machine Learning के। डेटा नहीं होगा Machine Learning कुछ नहीं कर सकेगी। डेटा इज एवरीथिंग, खाम माल है डेटा, उसकी बेस पे मशीन लर्न करती है, देन प्रेडिक्ट करते हैं, एंड देन डिसीजंस होते हैं। ये है Machine Learning. अब जो क्वेश्चन आप सबके माइंड में है कि Machine Learning तो हमें आगे पता लग गया, अब AI क्या है, फिर एक टर्म और यूज़ होती है Deep Learning क्या है, फिर एक नई टर्म आ गई है लार्ज लैंग्वेज मॉडल्स की, और उसके बाद अभी रिसेंटली सैम अल्टमैन जो है, अ, जो ओपन AI के सीईओ, उसने बोला है कि जो 2025 के अंदर Artificial जनरल Intelligence आने वाली है। सो वो क्या चीज़ है? ये सारी की सारी टर्मिनोलॉजीज Machine Learning के साथ लिंक करती हैं। कैसे? मैं आपको कुछ फिगर्स यहाँ पे दिखाऊंगा, सोर्सेज मैंने साथ में दिए हुए हैं to just give you an idea. हमने data analytics पढ़ी which was a big branch कि डेटा कैसे आता है, डेटा में पैटर्न्स क्या हैं, और एज ए ह्यूमन हम डेटा में से पैटर्न्स निकालते थे, डेटा का एक्सप्लोर करते थे, डेटा एक्सप्लोरेटरी एनालिसिस भी करते थे, ईडीए जिसे बोला जाता है, EDA exploratory data analysis and so on so forth. फिर आती है Artificial Intelligence, ठीक है। Artificial Intelligence के अंदर Machine Learning इसकी सब टाइप है, यानी कि अगर आप Artificial Intelligence सीखना चाहते हैं you need to learn these things, machine learning, deep learning, generative intelligence जो आजकल चल रही है, जनरेटिव AI, ख़ासतौर पे चैट जीपीटी एटसेट्रा एटसेट्रा, वो सब कुछ Artificial Intelligence के अंदर है। सो Artificial Intelligence एक अंदाजे के मुताबिक ये कहा जाता है कि डेटा से आगे कुछ भी जो आप करते हैं किसी चीज़ को प्रिडिक्ट करने के लिए वो AI है। AI क्या है? Artificial Intelligence, यानी कि डेटा आपने दिया मशीन को, मशीन उससे सीख के कुछ प्रिडिक्शन दे दे, ठीक है। सो ये एक हमारे पास एक कह लें कि बबल बना हुआ है कि data analytics सबसे बड़ी, उसके अंदर फिर Artificial Intelligence है, उससे भी आगे स्पेसिफिक चले जाए Machine Learning, Machine Learning के एडवांस टाइप को Deep Learning बोला जाता है, इवन Deep Learning के एडवांस ट्रांसफॉर्मर आर्किटेक्चर को बोला जाता है जनरेटिव इंटेलिजेंस, क्योंकि जनरेट करते हैं आपको चीज़ें।
और इंशाल्लाह हम सारी डायमेंशन को सीख रहे हैं इस कोर्स के अंदर, ठीक है। अब एक और हमारे पास जो मेन चीज़ आती है वो ये है, जो यहाँ पे न्यूरोस्नैप डॉट AI की वेबसाइट से मैंने ये स्लाइड ली है जस्ट टू से, क्योंकि अगर रिसोर्स मौजूद हो उनको टैग करना ज़रूरी होता है जिन लोगों ने ये बनाया हुआ है। और ज़रूरी से मुराद ये है कि ये उनके काम के साथ भी एक क्या उसे बोलते हैं, एक क्या उसे बोला जाता है, मुखलिस होना होता है कि ठीक है उन्होंने ये काम किया और उनको क्रेडिट मिलता है। अब Artificial Intelligence क्या है? Engineering of making intelligent machines and program, that's it, this is artificial intelligence. ऐसी इंजीनियरिंग जिसके अंदर आप मशीन्स को इंटेलिजेंट बनाते हैं। मशीन इंटेलिजेंट कैसे बनती है? Based on the data. Data नहीं मशीन कुछ नहीं कर सकती। सो डेटा आप यही समझ लें मशीन के लिए एक गैस का काम करती है, गैसोलीन का काम करती है, या पेट्रोल जो होता है हमारा उसका काम करती है। मशीन को अगर पेट्रोल नहीं मिलेगा वो नहीं चलेगी। सो Artificial Intelligence के लिए, AI के लिए डेटा ज़रूरी है। अब आगे चलते हैं। Machine learning, ability to learn without being explicitly programmed. समझ आई बात की? आप फौरन नहीं बताते कि फॉर एग्जांपल इसकी मिसाल मैं देता हूँ, आप मशीन को ये नहीं बताते कि aammar साहब हैं तो ये मेल जेंडर है और यहाँ पे कायनात बैठी हैं या नगमा बैठी हैं तो ये फीमेल जेंडर है, ठीक है। आप मशीन को एक्सप्लिसिटली नहीं बताते, मशीन डेटा की बेस पे लर्न करती है कि जेंडर कौन सा है। समझ आई बात की? तो आप डेटा देते हैं, नाम बताते हैं, नाम के बाद एज बताते हैं, लाइकनेस डिसलाइकनेस, और फिर बाद में आप बताते हैं कि हिजाब है या नहीं है सर पे, something like this. So these kind of data sets आप वो देते हैं, मशीन खुद से प्रेडिक्ट करती है, ठीक है। और इसी को बोला जाता है Machine Learning. आप एक्सप्लिसिटली ना बताएं, बट वो मशीन खुद से पैटर्न रिकग्नाइज करके जो उसके पास नॉन डेटा है, जो पुराने ज़माने से डेटा चला आ रहा है मेल और फीमेल का जेंडर की बेस पे और उनका डेटा है, उसकी बेस पे उसने सीखा हुआ है। अब आप उसको नहीं बताएंगे कि हम तीनों में से जेंडर की बेस पे डिवीजन कैसे होगी, और मशीन खुद ब खुद उस पैटर्न को रिकग्नाइज करके हमें बता रही है। फिर Deep Learning चलते हैं आगे, ये एडवांस स्टेप है, that is learning based on deep neural network. इसके अंदर न्यूरल नेटवर्क आते हैं, ठीक है। और अभी रिसेंटली सबसे खुश खुशखबरी वाली बात यह है कि रिसेंटली जिस बंदे ने बेसिकली न्यूरल नेटवर्क की बुनियाद रखी थी, जेफरी हिंटन ने, उनको नोबेल प्राइज़ मिला है, सिर्फ इस बेस पे कि उन्होंने न्यूरल नेटवर्क की बुनियाद रखी थी। Of course there are some debate going on कि हॉपफील्ड नेटवर्क इससे पहले था जिसको मिलना चाहिए था न्यूरल नेटवर्क का खिताब, क्योंकि उन्होंने बताया था कि ब्रेन, ह्यूमन ब्रेन कैसे काम करता है, और जेफरी हिंटन ने इनको कंप्यूटर के अंदर इसको लगा लिया। So this a long story, इसके ऊपर बहुत पॉडकास्ट भी हैं। और जेफरी हिंटन जो है इन्होंने गूगल को भी छोड़ दिया, फिर ओपन AI वाले जो हैं इनके शागिर्द हैं, there are many other people जो ये काम कर रहे हैं। एट दी एंड कहने का मकसद ये है कि न्यूरल नेटवर्क की बेस पे जो काम होना, अगर नोबेल प्राइज़ किसी चीज़ को मिला है किसी चीज़ की बुनियाद रखने पे, that means इस वक्त की एज की सबसे वो फास्ट पेस्ड और तरक्की वाली आप कह सकते हैं फील्ड है, ठीक है।
ख़ासतौर पे ऑफ कोर्स तीन चार fields की नोबल प्राइज़ है और बाकी fields के डिफरेंट और एडवांस किस्म के प्राइजेज होते हैं। But on the other side I can say कि डीप न्यूरल नेटवर्क या न्यूरल नेटवर्क को अगर आप समझ जाते हैं, you can learn a lot better than other people जिनको Machine Learning का पता नहीं है, Deep Learning का पता नहीं है, AI की तरफ डायरेक्टली मूव कर रहे हैं। आप समझेंगे वो स्पेसिफिक छोड़ के डायरेक्ट AI की तरफ जा रहे हैं। अब मुझे आप बताएं, अगर डेटा ज़रूरी है, जैसे कि मैंने यहाँ पे बताया, जिस बंदे को डेटा की सेंस नहीं है, जिसको यही नहीं पता न्यूमेरिक कैटेगोरिकल क्या है, वो खाक AI पढ़ सकता है या सकती है? सो, कहने का मकसद ये है कि हमारे यहाँ there are many courses out there जो पाकिस्तान, इंडिया, बांग्लादेश और इवन यूएसए के अंदर भी मौजूद हैं। इंग्लिश, urdu, हिंदी, जितनी भी लैंग्वेजेस हैं सभी में अगर आप देखें, वो डायरेक्टली AI को पढ़ाना स्टार्ट करी करी जा रहे हैं, या वो जनरल इंटेलिजेंस को पढ़ाना स्टार्ट करी जाए, जनरेटिव AI का डायरेक्ट कोर्स पढ़ा रहे हैं। So I would highly recommend, उनसे भी मेरी रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ पहले डेटा की सेंस दें बच्चों को, ख़ासतौर पे जो स्टूडेंट सीखना चाहते हैं उनको डेटा की समझ आ गई ना, अगले काम तो बहुत आसान है फिर। तो अल्हम्दुलिल्लाह यहाँ पे हमने इस कोर्स के अंदर यही काम किया, डेटा पहले बताया, अब हम आगे मूव कर रहे हैं। सो, हम थर्ड पार्ट की तरफ चलते हैं। अब एक और चीज़ है, आप कह रहे हैं Data Science क्या है, फिर ये भी क्वेश्चन आता है ना माइंड में, ठीक है जी इंटेलिजेंस आ गई हमारे पास, Machine Learning और Deep Learning और Artificial Intelligence, Data Science क्या है? Data Science एक ऐसी चीज़ है जहाँ पे स्टेटिस्टिक्स, डेटा प्लस आप इन तीनों fields को भी कवर करते हैं। So it's a broader field, really broad field. अगर आप खुद को डेटा साइंटिस्ट कहते हैं ना, you should know and you should be a data analytics for the first first one is data analytics आपको आनी चाहिए, डेटा के पैटर्न निकालने आने चाहिए, डेटा को विजुअलाइज करना, डेटा को समझना, डेटा कहाँ से आया, डेटा ठीक है नहीं ठीक है, ये सारी चीज़ें। And then you should know basic of statistics and mathematics जितनी आपको यहाँ पे पढ़ा दी गई है। And then you need to cover these three topics which is machine learning, deep learning and artificial intelligence. And these three topics are important to be a data scientist. ठीक है, so of course data scientist एक जॉब, इसके अंदर कई जॉब fields हैं, जैसे Machine Learning इंजीनियर हो सकता है, Deep Learning इंजीनियर हो सकता है, ये हो सकता है कि AI प्रॉम्प्ट इंजीनियर हो या डेटा एनालिस्ट हो, वो सारे का सारे Data Science के अंदर ही आता है। ठीक है, सो अगर आप खुद को डेटा साइंटिस्ट कहते हैं, डजेंट मीन कि आप data analytics की जॉब नहीं कर सकते, आप Machine Learning की नहीं कर सकते या अदर नहीं कर सकते। So you need to search for different keywords when you are searching for job. अब इससे भी थोड़ा सा एडवांस चलते हैं, अब थोड़ा सा ना देखते हैं कि ये क्या है सब कुछ। सबसे पहले चलते हैं Data Science की तरफ। Data science is a subset of AI, ठीक है, AI का सबसेट है। It is an area of statistics, scientific methods etcetera. Of course mathematics भी इसके अंदर है क्योंकि statistics is mathematics, to extract meaning and insights from data.
समझ आई बात की? डेटा ड्रिवन इंसाइट्स निकालना, that is data science. And of course insights निकालने के लिए आपको Machine Learning भी करनी पड़ती है, Deep Learning भी करनी पड़ती है, Artificial Intelligence का भी यूज़ करना पड़ता है एंड डेटा को भी समझना पड़ता है। देन हम चलते हैं Machine Learning की तरफ। Machine Learning is a subset of AI and it builds a model based on training data to make prediction. Simply आप क्या करते हैं, डेटा जो यहाँ पे आपने पैटर्न सीखे हैं, खुद से सीखे हैं, खुद से एक्सप्लोर किए हैं, अब वो मशीन को सिखाते हैं, फिर मशीन उसको सीखने के बाद अननोन डेटा को प्रिडिक्ट करती है। That is called machine learning. ठीक है, अब आगे चलते हैं Deep Learning की तरफ। Deep learning is a subset of machine learning, a class of ML जिसके अंदर न्यूरल नेटवर्क्स यूज होते हैं। जब भी लफ्ज न्यूरल नेटवर्क आएगा ना, means that is called deep learning. ठीक है, ट्रेडिशनल Machine Learning एल्गोरिथम जो साइंटिफिक स्टैटिस्टिक्स के अंदर से उठाए गए हैं उनको Machine Learning एल्गोरिथम बोला जाता है, लेकिन Deep Learning स्पेसिफिकली वो होगी जिसके अंदर आप न्यूरल नेटवर्क को यूज़ करते हैं। अब कुछ लोग कहते हैं कि Deep Learning को हम Machine Learning कह सकते हैं, ऑफ कोर्स कह सकते हैं, क्योंकि this is a sub type. ठीक है, ओके, इसके अंदर आप कम्प्लेक्स प्रॉब्लम्स को रिजॉल्व करते हैं, न्यूरल नेटवर्क्स को यूज़ करते हो। कम्प्लेक्स प्रॉब्लम्स यानी कि इतनी कम्प्लेक्स प्रॉब्लम्स के डेटा बहुत बड़ा है, आप try to find the pattern which can not be captured with traditional algorithms. ठीक है, सो आप उनको यूज़ करते हैं। फिर आता है artificial intelligence, that means creating smart machines to mimic human behaviour. Simple, समझ आ गई बात की? सो AI क्या है? Nothing but you create some kind of training, या आप मशीन को इतना ट्रेन कर दें वो एक आधा ह्यूमन बिहेवियर को खुद से यूज़ करना स्टार्ट कर दे, या वो उतने तक मिमिक करना स्टार्ट कर दे, जैसा कि टेक्स्ट की प्रेडिक्शन होती है, दैट इज़ AI. आप लिख रहे हैं, आपके कीबोर्ड के आगे प्रेडिक्शन आ रही है, तो वो ह्यूमन बिहेवियर है ना। अगर आपके पास कोई सियाना बंदा बैठा वो कहेगा इसको ऐसे नहीं ऐसे लिखो, तो वो काम मशीन कर रही है। ठीक है, फिर आप जो प्रॉम्प्ट लिखते हैं, आजकल के दौर के एडवांस एग्जाम्पल, प्रॉम्प्ट लिखते हैं आप, प्रॉम्प्ट लिखने के बाद आपके पास तस्वीर आ जाती है। अगर कोई आपके पास आर्टिस्ट बैठा हो तो आप उसको बताएं कि मैंने ये बनाना, तो वो आपको बना के देगा ना, डिजिटल आर्टिस्ट हो या दूसरा। तो आर्टिस्ट का काम मिमिक कौन कर रहा है? Machine, that is also a behaviour. फिर आप कर रहे हैं जनाब प्रॉम्प्ट देने के बाद वीडियो जनरेट कर रहे हैं, डायरेक्ट वीडियो आ रही है। सो, अगर आर्टिस्ट को देखा जाए जो वीडियो बनाते हैं, ठीक है, अब अगर आप प्रॉम्प्ट दे रहे हैं कि मुझे ये वाली वीडियो चाहिए, जैसे सोरा का एल्गोरिथम है, इसके अलावा मल्टीपल अदर एल्गोरिथम्स है, वो क्या हो रहा है, वो मशीन्स कर रही है। मशीन्स के पास इतना वीडियोस का डेटा आ गया, वो पिक्सल्स की बेस पे उस डेटा को कलेक्ट करके एक नई वीडियो बना के दे रहे हैं। ठीक है, so that's generative artificial intelligence या जनरेटिव AI, जो सीख के कुछ नया बना दे। ठीक है, सो इस तरीके से डेटा इज एवरीथिंग, वहाँ से स्टार्ट करें, आप खुद से पैटर्न वगैरह लर्न करें, that is data analytics. Then data science के अंदर क्या होता है, machine learning, deep learning, AI तीनों आती हैं। फिर Machine Learning क्या है, क्या मशीन को पैटर्न सिखाएं, मशीन को डेटा दें, डिफरेंट एल्गोरिथम्स मौजूद हैं, that those algorithm tells a machine के किस तरीके से लर्न करना है।
सही है। हर एल्गोरिथम डिफरेंट वे में लर्न करवाता है, सही है। और इसके बाद आ जाती है आपके पास Deep Learning, जिसमें न्यूरल नेटवर्क यूज़ होता है। फिर आपके पास on on advance level AI आ जाती है। अब AI के अंदर इतनी इकसाम मौजूद हैं कि आप स्पेसिफिक AI को देख लें, जनरल AI को देख लें, फिर ह्यूमन इंटेलिजेंस को मिमिक, अगर सारे के सारे ह्यूमन इंटेलिजेंस को मिक्स करेगी, that is like having several behaviour of human, जिसको अगर मिमिक करेगी दैट इज़ जनरल इंटेलिजेंस, यानी कि उसको सब कुछ पता हो। अब चैट जीपीटी सिर्फ और सिर्फ कुछ ह्यूमन बिहेवियर्स को जो है मिमिक करती है, जिसमें आपका ऑडियो लिसनिंग है, विजन है, इसके बाद टेक्स्ट प्रेडिक्शन है, ये तीन काम वो कर रही है, लेकिन स्टिल इट हेलुसिनेट्स। हेलुसिनेट का मतलब पागलों पागलों वाली बातें करना, समझ रहे हैं? तो चैट जीपीटी ये काम कर रही है। इसके अलावा मार्केट में और बहुत ज़्यादा मॉडल्स हैं जो AI के बेस पे बने हैं। उन्होंने क्या किया है, उन्होंने दुनिया से डेटा इकट्ठा किया जो ओपनली अवेलेबल है, जैसे गूगल पे आप सर्च करके कुछ भी डाउनलोड कर सकते हैं। इकट्ठा करने के बाद उस पर मॉडल ट्रेन किए हैं अपने, यानी कि इस मशीन को सिखाया कि ये डेटा सीखो क्या सीखते हो, ठीक है। उसकी बेस में मॉडल ट्रेन हो गया, उन्होंने उसको दोबारा से इनपुट देना स्टार्ट किया, वो मॉडल बातें करना स्टार्ट करेंगे, ठीक है। So this is how this this these things work. खासतौर पे chat G P T like algorithm, open A I like algorithm, Claude Anthropic like algorithm, Gemini like algorithms, Meta A I like algorithms, and there are many other algorithm जिनको इंशाल्लाह हम पढ़ने वाले हैं। So this is about A I, machine learning, deep learning, and इंशाल्लाह हम इस पूरे सीरीज़ के अंदर इन सब चीज़ों को देखने वाले हैं।